ब्लॉक कमेटी का चुनाव कैसे होता है?
क्षेत्रीय विकास करने के लिए सरकार ने जनपदों को कई हिस्सों में बांटा है। इन हिस्सों को ब्लॉक या डेवलपमेंटल ब्लॉक कहा जाता है। Voters Party International के संविधान में ब्लॉक स्तर पर पार्टी की एक इकाई का गठन किया जाता है। ब्लॉक कमेटियों का गठन ब्लॉक क्षेत्र में आने वाले चारों सर्किलों के और जनपद कमेटी के प्रतिनिधियों द्वारा किया जाता है। सेक्टर और सर्किल कमेटी की तरह ही ब्लॉक कमेटी में कम से कम पाँच और अधिक से अधिक पंद्रह पदाधिकारी होते हैं। पदाधिकारियों में एक अध्यक्ष होता है, एक वरिष्ठ उपाध्यक्ष और एक कनिष्ठ उपाध्यक्ष होता है, एक महासचिव, एक सचिव और एक कोषाध्यक्ष होता है। ब्लॉक कमेटी के अन्य पदाधिकारियों में एक सदस्यता प्रभारी, एक वितरक, एक सूचना अधिकारी, एक पुरुष नायक, एक महिला नेत्री, एक पंच, एक स्टोर इंचार्ज, एक प्रचार प्रभारी और एक सुरक्षा प्रभारी होते हैं। यानी जो पदाधिकारी गांव या वार्ड की कमेटी, सेक्टर कमेटी और सर्किल कमेटी में होते हैं, वही पदाधिकारी ब्लॉक की कमेटी में भी होते हैं। ब्लॉक कमेटी जिला कमेटी और क्षेत्रीय कमेटी की सहायता करने के लिए बनाई जाती है। क्षेत्रीय कमेटी को अंग्रेजी में रीजनल कमेटी कहा जाता है। जिस क्षेत्र में रीजनल कमेटी नहीं होती, वहाँ रीजनल कमेटी का काम प्रदेश कमेटी करती है। चूँकि ब्लॉक कमेटी का काम जिला कमेटी की सहायता करना होता है, इसीलिए ब्लॉक कमेटी का गठन करने के लिए जिला कमेटी अपने दो प्रतिनिधियों को ब्लॉक कमेटी में भेजती है। पार्टी की ब्लॉक कमेटी भी अपने ऊपर की जिला कमेटी का चुनाव करने के लिए कम से कम दो प्रतिनिधियों को चुनकर भेजती है। इन प्रतिनिधियों को डेलीगेट कहा जाता है। चूँकि रीजनल कमेटी सीधे केंद्रीय कमेटी के अधीन काम करती है, इसलिए ब्लॉक कमेटी और जिला कमेटी का सीधा संबंध केंद्रीय कमेटी से होता है। इन अर्थों में ब्लॉक कमेटी पार्टी संगठन में एक बहुत महत्वपूर्ण कमेटी होती है। ब्लॉक कमेटी अपने क्षेत्र के विधानसभा की कमेटी का गठन करने के लिए भी दो प्रतिनिधि चुनती है, क्योंकि ब्लॉकों का विकास करना प्रदेश कमेटी का काम होता है। आगे चलकर विधानसभा की यही कमेटियां मिलकर पार्टी की प्रदेश कमेटी का गठन करती है। यानी पार्टी की प्रदेश कमेटी का गठन करने में ब्लॉक कमेटियों की भूमिका होती है। ब्लॉक कमेटी अपने क्षेत्र में पार्टी की केंद्रीय कमेटी के निर्देशों का पालन सुनिश्चित करती है। केंद्रीय कमेटी यह निर्देश क्षेत्रीय कमेटी और जिला कमेटी के माध्यम से जारी करती है। पार्टी के एक्शन लेवल कमेटियों में ब्लॉक कमेटी का स्थान सबसे ऊपर है।
ब्लॉक कमेटी के नीचे सर्किल की कमेटी होती है। सर्किल के नीचे सेक्टर की और उसके नीचे गांवों की कमेटी होती है। बूथ कमेटी भी एक एक्शन कमेटी होती है, जिसका गठन गांव की या वार्ड की कमेटी के नीचे किया जाता है। ब्लॉक कमेटी बनाने की विधि समझने के लिए धन्यवाद। यदि आप कोई स्पष्टीकरण चाहते हैं या प्रश्न पूछना चाहते हैं तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में लिखकर भेज सकते हैं। अधिक जानकारी चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक का उपयोग कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।